नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। आइए रुक करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
150 साल पुराना शिव मंदिर जो दिन में दो बार दर्शन देकर समुद्र में हो जाता है गायब, जाने रहस्य और पौराणिक कहानी। भगवान शिव को देवों के देव अर्थात महादेव के नाम से जाना जाता है, क्योंकि उनका स्थान देवों में सबसे ऊपर माना जाता है। भगवान शिव देवों के साथ मनुष्यों पर भी अपनी कृपा बनाए रखते हैं। तभी शिव भक्तों का विश्वास महादेव पर इतना ज़्यादा होता है कि अगर वे किसी मुसीबत में फंसते हैं, उन्हें सबसे पहले महादेव की याद आती है। वही जो लोग जीवन मरण की चक्र से निकलकर मोक्ष प्राप्त करना चाहते हैं, वे भी भगवान शिव की शरण में जाते हैं। भगवान शिव के प्रति आस्था और श्रद्धा का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि भगवान शिव के मंदिर सिर्फ़ भारत ही नहीं, बल्कि विदेशों में भी शिव भक्त होने के नाते आपने भी भगवान शिव के कई मंदिरों के दर्शन किए होंगे, लेकिन क्या आपने महादेव के ऐसे मंदिर के बारे में सुना है जो दिन में दो बार दर्शन देकर समुद्र में छुप जाता है? गुजरात में स्थित श्री स्तंभेश्वर महादेव मंदिर एक, एक ऐसा ही प्राचीन मंदिर है। आइए हम आपको बताते हैं ऐसे अनोखे मंदिर के बारे में। यह मंदिर 150 वर्षों से भी ज़्यादा पुराना है। गुजरात में स्थित स्तंभेश्वर महादेव मंदिर एक ऐसा ही प्राचीन मंदिर है। आइए हम आपको बताते हैं ऐसे अनोखे मंदिर के बारे में। यह मंदिर 150 वर्षों से भी ज़्यादा पुराना है। श्री स्तंभेश्वर महादेव मंदिर अरब सागर और खंभात की खाड़ी से घिरा है। आप अगर इस प्राचीन मंदिर के दर्शन करने का मन बना रहे हैं तो आपको इस मंदिर का चमत्कार देखने के लिए सुबह से रात तक रुकना होगा। तभी आप मंदिर को जलमग्न होते हुए देख सकते हैं। जब भगवान कार्तिकेय को पता चला कि ताड़कासुर भगवान शिव का परम भक्त था तो अपने हाथों एक शिव भक्त की हत्या होने का उन्हें बहुत ही दुख हुआ। उन्हें दुखी और अपराध बोध से ग्रस्त देखकर भगवान विष्णु ने उन्हें इस पाप से मुक्ति का मार्ग बताते हुए कहा कि जहां उन्होंने ताड़कासुर का वध किया है, वहां शिवलिंग की स्थापना करें। भगवान कार्तिकेय ने ऐसा ही किया। इस कारण मंदिर का नाम स्तंभेश्वर महादेव का मंदिर पड़ गया। अगर आप मंदिर के गायब होने की वजह के बारे में सोच रहे हैं तो हम आपको बता देते हैं। समुद्र में होने के कारण जब जब पानी का स्तर काफ़ी बढ़ जाता है तो यह मंदिर समुद्र में समाकर दिखना बंद हो जाता है, लेकिन जैसे जैसे समुद्र के पानी का स्तर घटता जाता है, यह मंदिर फिर से दिखाई देने लग जाता है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल आरपीएस समाचार को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाएँ।